Good morning. Today is 29th of March 2017 and we are going to discuss the articles of the Hindu. सबसे पहले नजर डालते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं। पहला जो आर्टिकल है Aadhar card से रिलेटेड है। कल भी इसे हमने अपनी news Discussion की वीडियो में डिस्कस किया था, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इस आर्टिकल में से हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। नीचे का जो आर्टिकल है वो है ऑस्ट्रेलिया के विरुद्ध इंडिया ने टेस्ट सीरीज जीत ली है, तो हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण नहीं है। बीच का जो आर्टिकल है श्रीलंका में ह्यूमन राइट्स का काफ़ी वायलेशन हुआ, लेकिन रह रह के इसका इंटरनेशनलाइजेशन करने की कोशिश की जाती है, लेकिन इसका कोई फ़ायदा होता नहीं है। काफ़ी बार ह्यूमन राइट्स जो यूएनएचसीआर है, ह्यूमन राइट्स काउंसिल है यूनाइटेड नेशंस की, वहाँ पर रेजोल्यूशन पास हो चुका है, लेकिन फिर भी श्रीलंकन गवर्नमेंट कुछ करती नहीं है ह्यूमन राइट्स वायलेशंस को एड्रेस करने के लिए। तो कुछ पॉइंट इसमें इंपॉर्टेंट है, उसे हम डिस्कस करेंगे। भी नीचे जो आर्टिकल है ये Police reform से रिलेटेड है। योगी योगी आदित्यनाथ ने सीएम पद ग्रहण कर लिया है यूपी के अंदर में, तो उनका जोर अभी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन सुधारने के लिए है। तो Police reform से रिलेटेड इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, ये लिखा गया है आर के राघवन जी के द्वारा में। यहाँ पे जो आर्टिकल है ये इंटरव्यू है काइंड ऑफ मनोहर पारिकर जो अभी गोवा के सीएम बने हैं। तो सारी की सारी जो बातें डिस्कस की गई हैं, इंटरव्यू मेनली पॉलिटिक्स पे आधारित है, क्योंकि एक फ्रैक्चर्ड मैंडेट आया गोवा के अंदर में, यानी मिली जुली सरकार बनी, बहुमत से कोई भी पार्टी सत्ता में नहीं आई, कोएलिशन के साथ में बीजेपी ने गवर्नमेंट बनाई, क्या रिपरकशंस हो सकते हैं उससे, और सारी पॉलिटिक्स की बातें डिस्कस की गई हैं, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इन दोनों आर्टिकल्स में से भी हम कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एक्सट्रैक्ट करेंगे। ये जो आर्टिकल है यहाँ पे साइड में hapiness से रिलेटेड है। इसके अलावा एक इकोनॉमिक्स टाइम्स का आर्टिकल भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, Aadhar card से रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट ने कल एक इंपॉर्टेंट ओरल ऑब्जर्वेशंस दी, यानी कोई वर्डिक्ट नहीं आया, लेकिन सुनवाई के दौरान में सुप्रीम कोर्ट ने कुछ ऐसा कहा जिससे Aadhar card धड़ाधड़ जो सेंट्रल गवर्नमेंट एक प्रकार से सर्कुलेशंस जारी कर रही है Aadhar card के कंपलसरी यूज के लिए, अब वो नरेटिव कुछ हद तक चेंज हो सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ कहा कि देखिए, वेलफेयर स्कीम्स के लिए आप Aadhar card को कंपलसरी नहीं कर सकते, और जबकि नॉन वेलफेयर स्कीम्स के लिए आप Aadhar card को कंपलसरी कर सकते हैं, जैसे कि इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने के लिए, फिर पैन कार्ड बनाने के लिए। लेकिन मनरेगा के लिए जो एम्प्लॉयमेंट की पेंशन स्कीम्स होती है उनके लिए, उस जैसे स्कीम्स के लिए आप Aadhar card का यूज नहीं कर सकते, कंपलसरी नहीं कर सकते, क्योंकि काफ़ी लोगों के ने अभी भी Aadhar card नहीं बनवाया है। तो काफ़ी बड़े एक, एक प्रकार से बड़े लेवल पे एक ऐसा तबका है जो गवर्नमेंट की वेलफेयर स्कीम से वंचित रह जाएगा कि अगर Aadhar card के यूज़ को कंपलसरी बनाया जाता है तो, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का मानना है। उसके बारे में उसके बाद बात आती है कि देखिए, दो ऐसे हाल फिलहाल में डिसीजंस लिए गए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा में, जिससे सुप्रीम कोर्ट की ये जो ओरल ऑब्जर्वेशंस है Aadhar card के बारे में, सेंट्रल गवर्नमेंट के उन दो डिसीजंस पर फर्क डाल डाल सकता है। तो कौन से ऐसे दो डिसीजंस हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के हाल फिलहाल में जो लिए गए हैं, उन पर सुप्रीम कोर्ट की ये ओरल ऑब्जर्वेशंस फर्क डाल सकती हैं। देखिए, हाल फिलहाल में सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक फाइनेंशियल बिल 2017 जो कि काफ़ी काफ़ी अमेंडमेंट्स लाएगा डाइवर्स एरियाज में, जिसे अब लोकसभा में पास भी कर दिया गया है। जैसे कि उन चीज़ों में क्या है, उन चीज़ों में ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि Aadhar card को कंपलसरी बनाना पैन कार्ड के लिए, और दूसरा नोटबंदी के बाद में देखिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने बैंक्स के कहा कि आप जितने भी सेविंग अकाउंट के खाते हैं उनको कनेक्ट कर दीजिए पैन कार्ड से, ऐसा इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने कहा।
bank से नोटबंदी के बाद में, सिर्फ उन खातों में छूट दी गई है जो नो फ्रिल सेविंग अकाउंट्स है। ये नॉन फ्रिल सेविंग अकाउंट्स कौन से होते हैं? देखिए, नो फ्रिल सेविंग अकाउंट वो अकाउंट होते हैं जो गरीब लोगों के लिए खोले जाते हैं। वैसे तो आमतौर पे सेविंग अकाउंट्स में कुछ लिमिट्स बैंक्स रखते हैं, जैसे कि आपको पाँच हज़ार रुपये मेंटेन करना जरूरी है अपने सेविंग खाते में, कुछ बैंक्स दो हज़ार रखते हैं। लेकिन नो फ्रिल्स सेविंग अकाउंट्स में या तो मिनिमम बैलेंस होता है, काफ़ी कम बैलेंस होता है, या फिर कुछ भी बैलेंस मेंटेन करना एक प्रकार से छूट होती है उनको, आप कुछ भी बैलेंस मेंटेन ना कीजिए। तो अब कह, कह, कहने का मतलब यह है कि एक तो ये डिसीजन है कि सभी bank खातों में अब पैन कार्ड उससे कनेक्ट करना काफ़ी एक प्रकार से कंपलसरी हो जाएगा। इससे फ़ायदा ये होगा कि देखिए, अगर पैन कार्ड के लिए Aadhar card कंपलसरी होगा तो इनकम टैक्स भी नज़र रख, रख सकेगा कि किस प्रकार से जो भी लोग इनकम टैक्स की चोरी कर रहे हैं वो सब उनकी निगाह में आ जाएंगे। और दूसरा, इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करने के लिए भी अब Aadhar card को कंपलसरी कर दिया गया है। और दूसरी अब बात यह आती है कि दूसरा डिसीजन ये था सेंट्रल गवर्नमेंट का कि जो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन है, तो उन्होंने, उन्होंने भी अपने सर्विस प्रोवाइडर्स जैसे कि एयरटेल या फिर वोडाफोन, इन सबको कहा कि देखिए आप जितने अपने 100 करोड़ सब्सक्राइबर्स हैं, यानी 100 करोड़ अभी सिम्स जो हैं एक्टिव हैं, उनको आप कहिए कि जल्द से जल्द उन सिम्स को आप Aadhar card से कनेक्ट कीजिए, यानी दोबारा से ये पूरा जो आईडीज़ आपके प-, पास पड़ी हैं Aadhar card को दोबारा से मंगवाइए और नो your customer process जो है इस पूरी चीज़ को एक साल के अंदर अंदर कंप्लीट कीजिए। कहने का मतलब साफ साफ ये है कि 100 करोड़ सिम्स जो एक्टिव हैं उन पे आप Aadhar card को मंगवा लीजिए कस्टमर से, एक साल के अंदर अंदर आपको ये प्रोसेस पूरी करनी है। तो ये दो डिसीजंस हैं, एक तो ये ट्राई का डिसीजन सेंट्रल गवर्नमेंट का, और पिछला जो डिसीजन था वो पैन कार्ड के लिए Aadhar card को कंपलसरी करना था। तो अब ये दोनों डिसीजंस हैं। सुप्रीम कोर्ट की ओरल ऑब्जर्वेशन ने काफ़ी कुछ क्लियर किया है इस बारे में, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट पहले हर एक मतलब काफ़ी ऐसे डिसीजंस सेंट्रल गवर्नमेंट ने लिए जिसमें उन्होंने Aadhar card को कंपलसरी बनाया, MNREGA schemes, mid day meal schemes भी कल हमने डिस्कस की थी, जीन ड्रीज का आर्टिकल था, जननी सुरक्षा योजना, इंदिरा गांधी मातृत्व सहयोग योजना, इन सभी स्कीम्स के लिए Aadhar card कंपलसरी किया। कल हमने ये जीन ड्रीज के आर्टिकल में डिस्कस किया था। इससे पहले 2015 में भी कोर्ट ने एक आदेश दिया था कि आप वेलफेयर स्कीम्स के लिए Aadhar card को कंपलसरी नहीं कर सकते, लेकिन जिसके बाद में central government Aadhar card act लेके आया था, जिसमें Aadhar card एक्ट का एक ऐसा सेक्शन यह कहता है कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अगर सेंट्रल गवर्नमेंट कुछ पैसा निकलवा के सब्सिडी देता है तो उस चीज़ के लिए Aadhar card को कंपलसरी बनाया जा सकता है। लेकिन उसके बाद में फिर से अब सुप्रीम कोर्ट का ये ओरल ऑब्जर्वेशंस आई हैं और सुप्रीम कोर्ट ने ओरली यह कहा है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि आप सिर्फ नॉन वेलफेयर स्कीम्स के लिए Aadhar card का यूज कीजिए, लेकिन वेलफेयर स्कीम्स के लिए आप Aadhar card का यूज मत कीजिए। वे फॉरवर्ड में क्या आता है, देखिए कुछ तो अच्छी चीजें हैं। अगर पैन कार्ड Aadhar card से कनेक्ट हो रहा है तो कम से कम ये अच्छी बात है। पहले क्या होता था, एक एक आदमी दो दो तीन तीन पैन कार्ड बनवा लेता था और एक प्रकार से टैक्स अवॉइड कर देता था इस चीज से, लेकिन जो अब नहीं हो पाएगा अगर Aadhar card से हमारा पैन कार्ड कनेक्ट हो जाएगा तो।
अब काफ़ी ऐसा सेक्शन है जो प्राइवेसी इश्यूज को भी एक प्रकार से हाईलाइट करते हैं और कहते हैं कि प्राइवेसी इश्यूज हैं अगर Aadhar card का कंपलसरी कर दिया जाए तो। लेकिन आर्टिकल कहता है कि देखिए आजकल इलेक्ट्रॉनिक जो है, इलेक्ट्रॉनिक टाइम है, आजकल काफ़ी चीज़ों में इलेक्ट्रॉनिक डेटा का यूज़ होता है, तो आप ऐसा तो मत कहिए कि Aadhar card से ही सारी प्राइवेसी का हनन होता है। आज बहुत सारी ऐसे प्रोसेस हैं जिनसे, जैसे passport, driving licence, ration cards, इन सब में भी तो इलेक्ट्रॉनिक डेटा रजिस्टर किया जाता है इलेक्ट्रॉनिकली, इनमें भी तो प्राइवेसी का हनन हो सकता है। तो सिर्फ आप Aadhar card को दोष मत दीजिए। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट हम अपने आंसर्स में लिख सकते हैं कि हमेशा Aadhar card को दोष देना बिल्कुल सही नहीं है। आजकल डिजिटल रिवोल्यूशन चल रही है, डिजिटल इंडिया के प्रोग्राम को गवर्नमेंट इतना जोर दे रही है, तो अगर प्राइवेसी का हनन होना है तो प्राइवेसी का हनन तो वहां भी हो सकता है। तो प्राइवेसी का हनन ना हो उसके लिए गवर्नमेंट को अलग से मेजर्स लेने की आवश्यकता है। लेकिन आप पूर्णतः अब Aadhar card को रिमूव नहीं कर सकते हमारे indian गवर्नमेंट के मैकेनिज्म से, पॉलिसीज से। Aadhar card का अभी हमारी गवर्नेंस में एक अहम स्थान है, ऐसा हम अपने आंसर्स में भी लिख सकते हैं। चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ में। ये आर्टिकल है श्रीलंका का। श्रीलंका में अगर थोड़ा सा आपको बताऊं तो देखिए, श्रीलंका में माइनॉरिटी तमिल्स रहते हैं। माइनॉरिटी तमिल्स ये रहते हैं, जब ब्रिटिशर ने राज किया था श्रीलंका के अंदर में, तो प्लांटेशंस के लिए काफ़ी संख्या में लेबर्स हमारे इंडिया के तमिलनाडु से वहाँ श्रीलंका में अंदर गए थे। तो खास करके नॉर्थ पार्ट में और ईस्टर्न पार्ट में तमिल्स रहते हैं, माइनॉरिटीज़ हैं वहाँ पे। लेकिन श्रीलंका की गवर्नमेंट जो कि सिन्हाला से एक प्रकार से हमेशा डोमिनेटेड रही है, उन्होंने तमिल्स को उनके राइट से वंचित रखा। शुरू में तो उनको उनकी लैंग्वेज को यूज़ नहीं करने दिया जाता था, उनको एम्प्लॉयमेंट राइट से वंचित रखा गया, इवन बाद में सिटीजनशिप राइट्स भी बाद में दिए गए थे। तो एक प्रकार से कह सकते हैं कि काफ़ी गलत डिस्क्रिमिनेशन होता था तमिल माइनॉरिटीज़ के साथ में श्रीलंका के अंदर में। इसलिए वहाँ पे एक मांग उठी कि अलग से तमिल देश की स्थापना की जाए श्रीलंका के अंदर में। श्रीलंका में सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलाई तमिल मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस ने। बाद में 2009 में एक श्रीलंका की गवर्नमेंट ने वार चलाया लिट्टे के खिलाफ में, जो कि प्रमुख तमिल ऑर्गेनाइजेशन थी, जो कि सेसेशनिस्ट एक प्रकार से सेंटिमेंट्स रखती थी। ह्यूमन राइट्स का एब्यूजेस हुआ उस वार के दौरान में, जो श्रीलंका की गवर्नमेंट ने लिट्टे के खिलाफ में वार चलाया 2009 में। जैसे जैसे वो वार खत्म होता गया तब तब जाते जाते काफ़ी आरोप लगा श्रीलंका की आर्मी में कि वहाँ पे उन्होंने ह्यूमन राइट्स का वायलेशन किया, काफ़ी ह्यूमन राइट्स का अब्यूज वहाँ पे हुए। बाद में देखिए फोकस ये हो गया कि इंटरनेशनल इंटरवेंशन की बात की जाने लगी कि जो इंटरनेशनल इंटरवेंशन होनी चाहिए कि यानी इंटरनेशनल की जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो जांच करें इस बात की कि किस एक्सटेंट तक वहां पे श्रीलंका के अंदर में जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ है। कहने का मतलब यह है कि देखिए पहले तो लोकल जो मूवमेंट्स थी ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के अगेंस्ट में श्रीलंका में जो चलती थी उनका जोर होता था, लेकिन 2009 के बाद में एक प्रकार से जो लोकल मूवमेंट्स थी उन पर तो विश्वास ही उठ गया और इंटरनेशनल जो एक्टर्स हैं उनके रोल को बढ़ाने की बात हुई और कहा कि सिर्फ इंटरनेशनल जांच होगी तभी पता लग सकेगा कि कितना ज़्यादा वायलेशंस हुआ है ह्यूमन राइट्स का श्रीलंका के अंदर में। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताऊं तो United Nations Human Rights Council जो यूएनएचआरसी है इन्होंने एक रेजोल्यूशन पास किया श्रीलंका के खिलाफ में और कहा कि देखिए आप ठीक से जांच कीजिए। बाद में श्रीलंका ने काफ़ी सारी जांच कमीशन भी बिठाए, एल एल आर सी, लेकिन वो जांच कमीशन जितने भी श्रीलंका ने बिठाए वो बायस्ड थे। फिर बाद में रेजीम चेंज हो गया। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहता हूँ कि जो यूएनएचआरसी है ये क्या है, प्रीलिम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है ये। देखिए यूएनएचआरसी है यूनाइटेड नेशंस की इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है। ये इस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है कि ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट किया जाए, ह्यूमन राइट्स को प्रमोट किया जाए, अवेयरनेस फैलाई जाए इसके द्वारा, इसके द्वारा में। और जो इसका हेडक्वार्टर है वो जिनेवा में है, 2006 में इसे इस्टेब्लिश किया गया था। बाकी इस पर कोई क्वेश्चन नहीं बनता है, हेड कौन है ये सब नहीं पूछती upsc. तो अब दोबारा से इस स्लाइड की तरफ आते हैं। बाद में देखिए एक रेजोल्यूशन पास किया गया जिनेवा में श्रीलंका के खिलाफ में, जिस प्रकार से वायलेशंस हुए थे ह्यूमन राइट्स के यहाँ पर। लेकिन दो साल बाद, दो साल बाद वहां पे सिरिसेना की गवर्नमेंट आई, यानी कुछ समय के बाद में वहां पे सिरिसेना की गवर्नमेंट आई और बाद में सिरिसेना ने खुद से ही जिनेवा में एक रेजोल्यूशन पास करवाया और कहा कि देखिए हम अकाउंटेबिलिटी लाएंगे यहाँ पे श्रीलंका के अंदर में, जो भी पहले वायलेशंस हुए हैं उसकी जांच करवाएंगे, आप हमें मौका दीजिए। आज उस बात को फिर से दो साल पूरे हो गए हैं। 2015 में श्रीलंका ने ऐसा प्रोमिस किया था सिरिसेना के सत्ता संभालने के बाद में, लेकिन अब उस दो साल उस बात को हो गए हैं। लेकिन अब फिर से श्रीलंका ने एक, एक मांग की है कि उस टाइमलाइन को बढ़ा दिया जाए, यानी दो साल का समय हमें और मिलना चाहिए। इस रेजोल्यूशन को यूएसए ने भी स्पॉन्सर किया और इस मांग, श्रीलंका की इस मांग को मान लिया गया कि श्रीलंका के इस प्रस्ताव को मान लिया गया कि उन्हें दो साल फिर से दिए जाते हैं ताकि वो अकाउंटेबिलिटी इस्टेब्लिश कर सकें जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था श्रीलंका में उसके खिलाफ में। बात यह कि देखिए तमिल ग्रुप्स ने इस श्रीलंका के इस प्रस्ताव का विरोध किया कि कहा है कि देखिए काफ़ी बार टाइम लिया जा चुका है, लेकिन फिर से दो साल का समय देना श्रीलंका की गवर्नमेंट को अकाउंटेबिलिटी स्टैब्लिश करने के लिए वो ठीक नहीं है। बात, मुद्दा इस बात का भी है क्या फॉरेन जजेस आने चाहिए श्रीलंका के अंदर में, क्योंकि तमिल ग्रुप्स और जो काफ़ी दूसरे स्टेक होल्डर्स हैं वो कहते हैं कि देखिए श्रीलंका के जो जज हैं वो ठीक से जांच नहीं करेंगे जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था श्रीलंका के अंदर में, इसलिए फॉरेन जज यानी विदेशी जज आने चाहिए श्रीलंका के अंदर में जो ठीक से जांच करेंगे। लेकिन श्रीलंका इस बात का रह रहकर विरोध करता है और श्रीलंका कहता है कि देखिए अगर विदेश से जज आएंगे तो हमारी सोवरेनिटी हर्ट होगी, हमारी क्रेडिबिलिटी हर्ट होगी। लेकिन क्वेश्चन अब इस बात पर उठता है कि आखिरकार इंटरनेशनल इंटरवेंशन की जो बात होती है श्रीलंका में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ उसके खिलाफ में, क्या बार बार जो ह्यूमन जो इंटरनेशनल इंटरवेंशन हुई यानी यूएनएचआरसी ने भी रेजोल्यूशन पास किया, क्या इससे कुछ फर्क पड़ा? क्या इससे अकाउंटेबिलिटी स्टैब्लिश हो सकी? क्या इससे उन लोगों को न्याय मिला जिनके खिलाफ में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था? नहीं, नहीं हुआ। काफ़ी सारी रिपोर्ट्स आई, काउंटर रिपोर्ट्स आई, बहुत सारे रेजोल्यूशन भी पास किए गए, लेकिन नहीं मिला तो न्याय। सारे के सारे जो कैंपेन्स चलाए गए ह्यूमन राइट्स के वायलेशन के खिलाफ में वो एम्पटी साबित हुए। क्यों? क्योंकि देखिए स्टेट भी लो है इस मामले में। जो मेजोरिटी कम्युनिटी है सिन्हालाज, वो नहीं चाहती कि जो पूरा ये वाक्य हुआ था ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था उसकी एक प्रकार से ट्रांसपेरेंट रूप में जांच हो।
क्योंकि देखिए काफ़ी तरह के अत्याचार हुए थे ह्यूमन राइट्स में, जो लोग गुम हो गए थे, इस प्रकार के ह्यूमन राइट्स वायलेशंस वहाँ पे हुए थे। काफ़ी संख्या में तमिल जो माइनॉरिटीज़ थे उनके लोग जो है वो डिसअपियर हो गए थे। मिलिट्री ने काफ़ी मात्रा में जो लैंड ग्रैब कर लिया था और जो फैमिलीज़ हैं उनके उन जिनके खिलाफ में ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हुआ था वो इकोनॉमिकली डिप्राइव हो गई थी। यानी कुछ भी बात नहीं हुई, ना तो वुमन के राइट्स पर बात हुई, ना मछुआरा के राइट्स पर बात हुई, ह्यूमन जो जिनेवा की ह्यूमन राइट्स काउंसिल है यूनाइटेड नेशंस की, वहाँ पर ना वर्कर्स के ह्यूमन राइट्स पर बात हुई, इवन जो ओप्रेस्ड कास्ट है उनके ह्यूमन राइट्स के बारे में बात नहीं हुई, नॉर्दर्न मुस्लिम्स रहते हैं वहाँ भी उनके ह्यूमन राइट्स के बारे में बात नहीं हुई। तो कहने का मतलब यह है कि साफ साफ कुछ भी नहीं हुआ United Nations human rights councils में, सिर्फ नाम नाम का फोकस है इंटरनेशनल इंटरवेंशन पर, लेकिन इंटरवेंशन जो इंटरनेशनल इंटरवेंशन है वो कुछ भी नहीं करती न्याय दिलाने के लिए इन सारी जो हमने डिस्कस किए सभी स्टेक होल्डर्स जैसे कि वुमेन, मछुआरे, वर्कर्स, ओप्रेस्ड कास्ट या फिर नॉर्दर्न मुस्लिम्स, यानी इनको न्याय नहीं मिल पाया। अब शिफ्ट इन द मूवमेंट ये क्या कहते हैं? ये कहते हैं कि देखिए ऐसा हमेशा नहीं था। श्रीलंका के शुरुआती दशक जैसे कि सत्तर के दशक थे, वहाँ पे काफ़ी ह्यूमन राइट्स के वायलेशंस के सपोर्ट में काफ़ी मूवमेंट्स चली थी। ट्रेड यूनियंस ने वो मूवमेंट चलाई थी, जो टीचर्स एसोसिएशंस हैं उन्होंने वो मूवमेंट चलाई थी, और बाद में काफ़ी सारा डेटा दिया गया है इस आर्टिकल में, कौन कौन सी मूवमेंट्स थी, उनकी डिटेल्स, वो सब हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इतनी सारी डिटेल्स अगर श्रीलंका की हमने लिख दी पेपर में तो यूपीएससी वाले सोचेंगे श्रीलंका के सिटीजन कोई है जो पेपर लिख रहे हैं। तो बात यह है कि देखिए जो मूवमेंट्स पहले चली थी श्रीलंका के अंदर में, घरेलू मूवमेंट्स ह्यूमन राइट्स के पक्ष में, वो पॉलिटिकल क्रिटिक पेश करती थी, वो लोगों को मोबिलाइज करती थी, लेकिन समय के साथ में उनके एक्टिविस्ट को टारगेट किया गया, ना सिर्फ श्रीलंका की गवर्नमेंट के द्वारा बल्कि लिट्टे के द्वारा भी। इसलिए जो डेमोक्रेसी स्पेस था वो खत्म हो गया। आजकल वो घरेलू मूवमेंट्स नहीं देखने को मिलती। और अब बात आती है कि देखिए जो फोकस इस बात पर हो गया कि जो इंटरनेशनल एनजीओज हैं उनको पिटीशन डाली जाए, इंटरनेशनल एक्टर्स हैं उनको पिटीशन डाली जाए, डोन, डोन, ताकि वो लोग डोनेट भी करें और तमिल ग्रुप्स के जो कास्ट हैं उनको एक प्रकार से एंकरेज करें। लेकिन देखिए वो नाम का ऐसा होता है, लेकिन ऐसा वो कुछ करते नहीं है, कुछ रिजल्ट निकलता नहीं है। एक प्रकार से पूरी की पूरा जो ये है मैस बनाया जा चुका है। जिस प्रकार से जांच की गई है श्रीलंका में वार के बाद में, जिस प्रकार से ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हुए थे, उसकी जांच किसी भी ढंग से अच्छे ढंग से नहीं हुई है। पूरी चीज़ का एक प्रकार से कैओस क्रिएट किया है, मैस बनाया जा चुका है। श्रीलंका में जो प्रोसीडिंग होती है जेनेवा में, श्रीलंका में उस प्रोसीडिंग को एक प्रकार से इस तरह से दिखाया जाता है कि पूरे वर्ल्ड में सिर्फ, पूरे वर्ल्ड की निगाहें सिर्फ श्रीलंका पे हैं, पूरा वर्ल्ड सिर्फ श्रीलंका पे फोकस कर रहा है फिलहाल। इस प्रकार से वहाँ के लोकल टीवी चैनल्स में जेनेवा में प्रोसीडिंग इस प्रकार से दिखाई जाती है। जबकि और जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, सीरिया, जो ट्रंप की एक प्रकार से रेसिस्ट पॉलिसीज हैं या फिर जीनोफोबिया देखने को मिल रहा है इंग्लैंड के अंदर में या फिर यूरोप के अंदर में। जीनोफोबिया ये होता है कि विदेशी लोगों के खिलाफ में एक प्रकार से डिसइंक्लिनेशन या फिर कह सकते हैं नफरत, इस चीज़ को कहते हैं जीनोफोबिया।
तो ये सब चीज़ें हैं नहीं दिखाई जाती वहाँ पर श्रीलंका के अंदर में, बस दिखाया जाता है तो श्रीलंका की जो ये, अ, कहने को, कहने का मतलब है कि जो प्रोसीडिंग होती है जिनेवा के अंदर में, ठीक, अरे वो बात तो बिल्कुल सही है, यही दिखानी चाहिए क्योंकि उनके देश के लिए तो वही रेलेवेंट है, लेकिन उनको इस तरह से पेश करना कि पूरे दुनिया की निगाहें इसी चीज़ पर हैं, फिर वो जो आपस में ग्रुप्स हैं ना बढ़ जाते हैं। जैसे, जैसे कि तमिल ग्रुप्स तो अब और आगे जाके यह मांग करते हैं कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट में इस केस को ले जाना चाहिए। जो वहाँ के अल्ट्रा नेशनलिस्ट है, जैसे जो सिन्हाला कम्युनिटी है, वो अपने कैडर को मोबिलाइज करती है और कहती है कि देखिए हमारी कंट्री को डिफेंड करना है जिनेवा में, हमारी कम, हमारी कंट्री की इमेज को डिफेंड करना है, हमारी मिलिट्री को बचाना है जिनेवा के रेजोल्यूशन से। इस तरह के बात कह के जो सिन्हालाज हैं वो कैडर को मोबिलाइज करते हैं। जिनेवा के सेशन से पहले भी जब भी जिनेवा का कोई सेशन होता है काफ़ी तरह की रिपोर्ट्स, स्टेटमेंट्स, पिटीशन देखने को मिलती हैं, लेकिन उनका कोई फ़ायदा नहीं होता, वो नाम नाम की होती है और किसी तरह से कोई भी कुछ हो नहीं पाता इसके अंदर में जिनेवा से। जो पहले की जो ह्यूमन राइट्स मूवमेंट थी उनका लेफ्ट प्रोस्पेक्टिव होता था, लेकिन आज की ह्यूमन राइट्स की जो मूवमेंट्स होती हैं उनकी कोई सॉलिडेरिटी होती नहीं है। पहले की जो मूवमेंट्स होती थी जैसे कि पैलेस्टीन की मूवमेंट है वो तो इंपीरियलिज्म के खिलाफ में होती थी, लेकिन आज की ह्यूमन राइट्स मूवमेंट्स जैसे कि श्रीलंका में वो तो खुद ही वेस्टर्न डोनर्स पर डिपेंड करती है, तो किस प्रकार से न्याय की उम्मीद की जाए इस पूरे मसले पर। तो यह पूरा आर्टिकल था। अब हम बात करते हैं Police reform से लेकर। Police reform से रिलेटेड ये आर्टिकल है। योगी आदित्यनाथ ने सीएम का पद ग्रहण किया यूपी के अंदर में। होम डिपार्टमेंट उन्होंने अपने पास ही रखा। होम डिपार्टमेंट के पास में एक इंपॉर्टेंट और अहम जिम्मेदारी होती है लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन सुधारने के लिए। यूपी पुलिस जो कि पिछले कुछ दिनों से जिनमें, जिनके ऊपर में काफ़ी आरोप लगे और क्राइसिस ऑफ इंटीग्रिटी से गुजर रही है यूपी की जो पुलिस है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि किस प्रकार योगी जो हैं वो यूपी पुलिस को सुधार पाएंगे और किस प्रकार से वहां पर उसमें एक प्रकार से चेंज ला पाएंगे। अब इसके बाद में काफ़ी सारा डेटा दिया गया है यूपी पुलिस के बारे में जो कि स्टेट रिलेटेड डेटा है, इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन क्रक्स उस डेटा का यही निकलता है कि जो काफ़ी संख्या में जो पोस्ट हैं वैकेंट है यूपी के अंदर में, ना सिर्फ ये यूपी की सिरदर्दी बल्कि दूसरे स्टेट्स में भी पोस्ट काफ़ी वैकेंट रहती है पुलिस से रिलेटेड जो है। इसलिए आर के राघवन साहब कहते हैं कि सबसे पहले तो पुलिस से रिलेटेड रिक्रूटमेंट ड्राइव चलाने की आवश्यकता है। ये रिक्रूटमेंट ड्राइव यानी जो भर्ती पुलिस की है काफ़ी फेयर और साफ होनी चाहिए, इसमें किसी तरह का भाई भतीजावाद, नेपोटिज्म, फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए। आमतौर पे स्टेट्स में होता क्या है, जब भी पुलिस की भर्ती होती है तो आखिरी जो लिस्ट गुजरती है सीएम ऑफिस से होकर गुजरती है, जिसमें काफ़ी चेंज कर दिए जाते हैं, काफ़ी घपलेबाजी इसके अंदर में होती है, या फिर सेंट्रल पॉइंट से होकर वो लिस्ट गुजरती है, यानी जो जो जिन लोगों का नाम है उस लिस्ट में उनसे पैसा वसूला जाता है। इसलिए ये कहते हैं कि इस पूरे प्रोसेस में सबसे पहले तो योगी को सुधार करना चाहिए और रिटन एग्जाम का जो सिस्टम है, रिटन एग्जाम सिस्टम को फिर से रिवाइव करना चाहिए, जो कि पिछली सरकार के दौरान में जिसको रिमूव कर दिया गया था, सिर्फ इंटरव्यू के बेस पे भर्ती होने लगी थी, जिससे करप्शन काफ़ी ज़्यादा होने लगा था। इसलिए योगी को सबसे पहले तो रिटन एग्जाम्स को रिवाइव कर देना चाहिए।
फिर बात आती है कि देखिए चॉइस ऑफ ऑफिसर्स, काफ़ी बार डिस्ट्रिक्ट्स में एसपी वो होते हैं जिनकी किसी पर्टिकुलर कास्ट, पर्टिकुलर धर्म या पर्टिकुलर एथनिक ग्रुप्स के प्रति में लॉयल्टी होती है। तो आर्टिकल लिखता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। अगर किसी पर्टिकुलर कास्ट, धर्म या जाति के लोगों को प्रायोरिटी दी जाती है इंपॉर्टेंट पोस्ट पर, तो ये बाकी ऑफिसर्स को एक, एक तरह से डिमोरलाइज कर दिया, कर देता है। तो ये जो सभी अपॉइंटमेंट्स हैं मेरिट बेस पे होनी चाहिए, ताकि जो एडवर्स इंपैक्ट होता है क्वालिटी ऑफ पुलिसिंग पर, उसका एडवर्स इंपैक्ट ना पड़े। और काफ़ी बार तो देखिए विक्टिम्स के प्रति इनसेंसिटिविटी यानी असंवेदनशीलता देखने को मिलती है, जो कि बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और काफ़ी बार पुलिस जो है ऑर्गेनाइज्ड एक्सटोर्शन, ये जैसे हफ्ता वसूलते हैं वेंडर्स, जो रेडी वाले लोग होते हैं, पुलिस वाले काफ़ी बार उनसे मंथली लेते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो बंद होनी चाहिए। Lower strata of the society, जो हमारा जो, जो हमारा गरीब समाज है, इकोनॉमिक लैडर में जो नीचे आते हैं, या फिर मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी हमारी जो है, उन पर भी काफ़ी एक प्रकार से पुलिस अत्याचार करती है या फिर अच्छा व्यवहार नहीं करती जो जब वो अपनी रिपोर्ट लिखवाने जाते हैं पुलिस स्टेशन में। आम, आमतौर पर देखिए लोग दो बार सोचते हैं पुलिस स्टेशन जाने से पहले और सोचते हैं कि क्या हमारी खुद की हरासमेंट हो जाएगी अगर हम रिपोर्ट लिखवाएंगे तो। तो इन सब चीज़ों से पुलिस की जो इमेज ऐसी बनी हुई है, सबसे पहले तो इस इमेज को सुधारना काफ़ी ज़रूरी है। तो अब बात आती है कि देखिए योगी ने एक प्रकार से सबसे पहले अच्छा स्टेप उठाया, हजरतगंज पुलिस स्टेशन में योगी ने विजिट किया ताकि वो जो मोराल कैसा है पुलिस का उसे अभी माप सकें। और वो सबसे पहले योगी ने विजिट इसलिए किया कि वो ये देखना चाहते हैं कि कितने लेवल तक अब पुलिस है वो गिरी हुई है और कैसे लॉ एंड ऑर्डर जो है वो सुधारनी है। यूपी पुलिस तो वैसे भी यूपी पुलिस पर काफ़ी तरह के आरोप लगे पहले, कम्युनल, कम्युनल राइट्स के इंक्वायरी कमीशन ने काफ़ी बार ऐसा कहा और एक प्रकार से हार्श स्टेटमेंट्स दी यूपी पुलिस के बारे में। कॉमन थीम यही देखने को मिलती है सभी जो इंक्वायरी कमीशन है उसमें कि पुलिस आमतौर पर पुलिस का जो रिस्पॉन्स है काफ़ी डिलेड होता है और बायसनेस देखने को मिलती है पुलिस के व्यवहार में। देखिए बाद में ये कहते हैं कि जो हमारा आईपीएस है, आईपीएस का जो कैडर है काफ़ी ब्राइट, ऑनेस्ट और टैलेंटेड ऑफिसर्स इसके अंदर में है, लेकिन एक चीज़ की जो आवश्यकता है, इन ब्राइट, ऑनेस्ट और टैलेंटेड ऑफिसर्स को ऑपरेशनल ऑटोनॉमी दिए जाने की आवश्यकता है ताकि वो अच्छे से बिहेव कर सकें, अच्छे से ऑपरेशंस चला सकें यूपी के अंदर में और लॉ एंड ऑर्डर को इंप्रूव कर सकें। उसके बाद में ये कहते हैं कि अभी फिलहाल एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, नए सीएम चुन के आए हैं जिनके अंदर में दृढ़ निश्चय है और विलिंगनेस है पुलिस की वर्किंग को सुधारने की, और ऊपर से जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो भी पूरा सपोर्ट कर रही है, वहां पे भी एक डिटर्मिनेशन देखने को मिलता है कि यूपी में लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन सुधारी जाए। तो ये पूरा आर्टिकल था। उसके अलावा देखिए जब भी पुलिस रिफॉर्म्स की बात आती है, ये सात पॉइंट्स का आप रट्टा मार लीजिए, रट्टा मारो जिंदाबाद। सात पॉइंट्स जब भी पुलिस रिफॉर्म पे क्वेश्चन आता है मेंस का, ये हमें याद होने चाहिए। प्रकाश कमीशन था, प्रकाश रिपोर्ट थी, जिसके बाद में 2006 की ये बात है, सुप्रीम कोर्ट ने सात डायरेक्टिव्स दिए थे, इन्हें, इन्हें आप याद रखिएगा। पहला है स्टेट सिक्योरिटी कमीशन को कंस्टिट्यूट करने की आवश्यकता है। दूसरा, दो साल के लिए कम से कम डीजीपी का कार्यकाल होना चाहिए। इवन ना सिर्फ डीजीपी बल्कि एसपी और एसएचओ का कार्यकाल भी दो साल तक रहना चाहिए ताकि इसमें किसी प्रकार की धांधलेबाजी ना हो और वो पॉलिटिकल जो लीडर्स होते हैं उनके कहने पे काम ना करें अच्छी पोस्टिंग के लालच में।
लॉ एंड ऑर्डर और जो इन्वेस्टिगेशन है वो अलग अलग होने चाहिए, क्योंकि काफ़ी बार ऐसा होता है कि पुलिस जो है law and order law and order situation में लगी रहती है, इन्वेस्टिगेशन पर ध्यान नहीं दिया जाता, इसलिए दोनों के जो विंग्स हैं वो अलग होने चाहिए। एक पुलिस इस्टेब्लिशमेंट बोर्ड भी बनाने की आवश्यकता है, पुलिस कंप्लेंट्स अथॉरिटी बनाने की आवश्यकता है डिस्ट्रिक्ट लेवल के साथ साथ स्टेट लेवल पे भी। इसके साथ में सातवां नंबर जो पॉइंट है वो कहता है कि नेशनल सिक्योरिटी कमीशन बनाने की आवश्यकता है सेंट्रल लेवल पे। तो सात पॉइंट्स हमेशा याद होने चाहिए हमको। अब बात आती है कि देखिए छोटे से दो दो तीन तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इन आने वाले आर्टिकल्स में। यूरोप की जो कोर्ट है जस्टिस की, उन्होंने एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्शियल डिसीजन दिया। इन्होंने यूरोप की जो जस्टिस कोर्ट है, इन्होंने कहा कि जो कंपनीज हैं यूरोप के अंदर में, उनके पास में पावर है कि वो इस प्रकार से ऑर्डर पास कर सकें कि जो कंपनीज के एम्प्लॉयज़ हैं उनको बैन कर सकें जो कि रिलीजियस सिंबल्स पहनते हैं, जैसे कि बुर्का वगैरह हैं, तो वो कंपनीज हैं इस तरह की जो रिलीजियस सिंबल्स पर बैन लगा सकती हैं। इस यूरोपियन कोर्ट की जस्टिस कोर्ट का इस डिसीजन का बहुत ज़्यादा कंडेम किया गया और क्रिटिसाइज़ किया गया। तो एक काइंड ऑफ डिबेट है ये, यानी जो ये आर्टिकल जिन्होंने लिखा विद्या, उन्होंने आर्टिकल लिखा और उन्होंने भी यूरोपियन की इस जस्टिस कोर्ट जिन्होंने अलाउ किया कंपनीज को कि वो रिलीजियस सिंबल्स हैं उनको बैन कर सकती हैं। अब उन्होंने जो रिपोर्टर हैं उन्होंने इस बात का क्रिटिसाइज़ किया, लेकिन एक और जो पर्सन है उन्होंने विद्या की बात को अपोज किया और कहा कि कंपनी के पास में राइट्स होने चाहिए। अगर कोई बंदा अपनी कंपनी खड़ी करता है तो कम से कम उनके पास में राइट्स भी तो होने चाहिए कि वो कैसे अपनी कंपनी चलाए। तो बाद में विद्या इस बात का जवाब करती लिख देती हैं, जिन्होंने आर्टिकल लिखा, वो कहती हैं कि देखिए कंपनीज जो है वो सोसाइटी का पार्ट हैं, वो सोसाइटी से हट के नहीं है। वो सोसाइटी जो है कंपनी की तरक्की में एक प्रकार से सहयोग करती है, तो इसलिए कंपनी का भी उत्तरदायित्व बनता है कि वो सोसाइटी के डेवलपमेंट में अपना सहयोग दें। बाद में जो बंदे, जो पर्सन थे जिन्होंने विद्या की बात को क्रिटिसाइज किया था, वो कहते हैं कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, लिबरलिज्म जो है वो आजकल कुछ ज़्यादा ही आगे चला गया है। बाद में विद्या एक बात लिखती हैं जो हम भी लिख सकते हैं अपने ऐसे के अंदर में, वो कहती हैं कि देखिए अभी एक डिबेट की आवश्यकता है, कम से कम जिस पर्सन ने मेरी बात का विरोध किया था वो पूरे कर्टसी के साथ में, पूरी विनम्रता के साथ में डिबेट करने के लिए क्यूरियस थे, तो ऐसा होना चाहिए। हर एक बात को राइट वर्सेस लेफ्ट और नेशनलिस्ट वर्सेस एंटी नेशनलिस्ट के रूप में नहीं देखना चाहिए। तो ये दो तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट है जो अपने आंसर्स में हम यूज कर सकते हैं। अगला जो आर्टिकल है वो hapiness के ऊपर पे है। hapiness के ऊपर में हमने एक और भी आर्टिकल डिस्कस किया था और यह भी हमने डिस्कस किया था कि 2014 में यह क्वेश्चन आया था एथिक्स में, जिसमें पूछा गया था कैंडिडेट से कि what is hapiness according to you. तो हमारे जो कंसेप्ट हैं वो क्लियर होने चाहिए कि hapiness हमारे अनुसार है क्या। तो ये दोबारा से आज एक आर्टिकल है, ये कहता है कि देखिए वैसे ये सरकास्टिक आर्टिकल है काइंड ऑफ, इस तरह से जो सरकेज़म है, व्यंग्यता का यूज किया गया है, ऐसा सरकेज़म हम अपने ऐसे में यूज कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट का एक लेवल के बाद में हम विरोध नहीं कर सकते, क्योंकि देखिए the Hindu के आमतौर पर जो आर्टिकल्स होते हैं ना, उनकी आइडियोलॉजी ऐसी होती है वो गवर्नमेंट का काफ़ी विरोध करते हैं। हमें कल को गवर्नमेंट का पार्ट बनना है, ब्यूरोक्रेट बनना है, तो एंटी इस्टेब्लिशमेंट होने का जोखिम हम नहीं उठा सकते, इससे हमारे जो आंसर्स हैं वो ख़राब हो जाएंगे। तो ये hapiness के बारे में आर्टिकल है। ये आर्टिकल कहता है कि देखिए आजकल news की तो कोई बात नहीं, लेकिन व्यूज़ है उससे hapiness ड्रेन हो जाती है। कैसे?
ये कहते हैं कि देखिए सारी जो डिबेट्स हैं आज के टाइम में लेफ्ट राइट सेंटर पर केंद्रित हैं, आइडियोलॉजी पे केंद्रित डिबेट्स हो गई हैं। इवन योगा को भी यूज़ नहीं कर सकते। योगा इनर पीस के लिए अगर योगा करते हैं तो उसमें भी डर लगता है कि अगर कोई आसन गलत कर दिया तो इस पर एक बखेड़ा खड़ा हो जाएगा, कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट हो जाएगी। फिर एक जो अनाथ हैं कोलकाता की स्ट्रीट्स से, कोलकाता की गलियों से एक अनाथ थे, उन्होंने लॉबिंग करी, उन्होंने कैंपेन चलाया कि यूनाइटेड नेशंस में जो hapiness है उसको फंडामेंटल ह्यूमन राइट्स के तौर पर रिकॉग्नाइज किया जाना चाहिए। बाद में उसी एक अनाथ के द्वारा में इस प्रकार का जो ड्राफ्ट था वो बनाया गया। यूनाइटेड नेशंस ने बाद में माना hapiness फंडामेंटल राइट्स होना चाहिए। फिर ये कहते हैं कि यूनाइटेड स्टेट्स में यानी यूएसए में जो उनका इंडिपेंडेंस डिक्लेरेशन है उसमें इस बात को कहा गया कि जो लाइफ, लिबर्टी और परस्यूट ऑफ hapiness जैसे वर्ड्स को जगह दी गई, लेकिन हमारा संविधान, हमारे संविधान निर्माताओं ने 448 आर्टिकल्स बना दिए हैं। शुरू में कम थे, शुरू में तीन सौ पचानवे थे, लेकिन अभी बढ़ के 448 हो गए हैं। लेकिन यहाँ पे किसी भी एक ऐसे आर्टिकल में hapiness को तवज्जो नहीं दी गई है। जो hapiness है हमारे देश में वो सिर्फ एक प्राइवेट एंटरप्राइज बन के रह गया है और गवर्नमेंट इस चीज़ पर किसी भी तरह की सब्सिडी देने को तैयार नहीं है। तो ये देखिए काइंड ऑफ ये सारे सरकेज़म है। तो आगे भी देखिए किस तरह का सरकेज़म है। आगे ये वे फॉरवर्ड में, वे फॉरवर्ड में कहते हैं कि देखिए 20 March को, 21 March को था ना शायद, 20 या पता नहीं 21 March को एक इंटरनेशनल hapiness डे था। तो ये कहते हैं कि देखिए वे फॉरवर्ड में कहते हैं कि hapiness हमारे इंडियंस के द्वारा कुछ भी हो सकती है। अगर हमारी जो इंडिया है वो लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ है, अगर किसी को तत्काल टिकट मिल जाए तो उसके लिए hapiness हो सकता है। या फिर नेशनल एंथम पर खड़ा होना शाहरुख खान की मूवी से पहले, वो भी किसी के लिए hapiness हो सकता है। अगर टू जी मोबाइल पर जो डिजिटल वैलेट है वो चल जाए तो ये भी hapiness हो सकता है। इसके अलावा अपनी ही, अपना ही पैसा निकलवाने के लिए जो लाइनें लगती हैं उसमें जब नंबर आ जाता है वो भी hapiness है। अब जिस प्रकार से Aadhar card को कंपलसरी किया जा रहा है तो किसी के पास में Aadhar card का होना वो भी एक hapiness है। तो ये सारी जो लाइनें हैं वो सरकेज़म है, व्यंग्यता यानी टिप्पणी कर रहे हैं, ये तीखी टिप्पणी कर रहे हैं सरकार के कुछ डिसीजंस पर ये। तो बस इतना ही है, इसमें तीन चार पॉइंट इंपॉर्टेंट थे। तो ये इस तरह से देखिए हम ये प्रॉपर लाइंस तो इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन हमारे पास में ना ये आर्ट, ये कला होनी चाहिए। ऐसे में इस प्रकार की लाइनें जब ऐसे में लिखते हैं ना तो एग्जामिनर जो होता है उनको भी कुछ इंटरेस्ट आ जाता है। इंटरेक्टिव ऐसे अपना इंटरेक्टिव निबंध प्रस्ताव हमारा बनता है जिसमें अच्छे नंबर्स की कम से कम प्रोबेबिलिटी काफ़ी बढ़ जाती है। तो अब चलते हैं हम अंतिम आर्टिकल की तरफ। जो ये अंतिम आर्टिकल है इकोनॉमिक्स टाइम्स का, ये आर्टिकल है। ये आर्टिकल एक प्रकार से क्रिटिसाइज करता है गवर्नमेंट के कुछ मूव्स को। गवर्नमेंट ने अभी एक प्रकार से अमेंडमेंट्स लेके आए, फाइनेंशियल बिल लेकर आए गवर्नमेंट, जिसमें 40 अमेंडमेंट्स थी और काफ़ी डाइवर्स अमेंडमेंट्स इस बिल में थी, जैसे कि रेगुलेशंस, रिप्रेजेंटेशंस या फिर और भी काफ़ी तरह के, जैसे Aadhar card को कंपलसरी बनाना, इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल करने के लिए, इसे तो हम हमने डिस्कस भी किया था।
तो ये कहते हैं कि देखिए इस प्रकार की जो फाइनेंशियल बिल के अंदर में 40 अमेंडमेंट्स लाई गई हैं गवर्नमेंट के द्वारा, ये एक प्रकार से भारतीय डेमोक्रेसी के लिए ब्लो है, एक धक्का है। कैसे धक्का है? ये कहते हैं कि देखिए सबसे पहले तो इस पूरे बिल को Aadhar card, इस ये सारे जो बिल्स हैं 40 अमेंडमेंट्स लाई गई हैं, इस पूरे बिल को मनी बिल की तरह पेश किया गया है। मनी बिल के तौर पे लोकसभा में पास किया गया है। मनी बिल पे आपको पता है कि लोक राज्यसभा है, इसका विरोध नहीं कर सकती, सिर्फ डिस्कशन कर सकती है, वोटिंग नहीं कर सकती मनी बिल पे जो राज्यसभा है। तो अभी ये कहते हैं कि बीजेपी की मेजोरिटी नहीं थी राज्यसभा में, तो बीजेपी ने ये फाइनेंस बिल के अंदर में 40 अमेंडमेंट्स जो लानी चाहिए हैं, इसीलिए उसको मनी बिल के तौर पर पेश किया जा रहा है। मनी बिल तो होता है सिर्फ टैक्सेशन के लिए या फिर टैक्स पेयर की मनी को स्पेंड करने के लिए या फिर सेंट्रल या स्टेट अकाउंटिंग में कोई चेंज किया जाए उसके लिए होता है जो मनी बिल होता है। अब लेकिन जिस प्रकार से ट्रिब्यूनल्स का मर्ज किया गया है या फिर Aadhar card को कंपलसरी बनाया गया है, पॉलिटिकल डोनेशंस में ट्रांसपेरेंसी को रिमूव किया गया है, या फिर गवर्नमेंट्स का जो अधिकार अब हो गया है एपिलेंट ट्रिब्यूनल्स के जो चीफ होते हैं उनको अपॉइंट करने में, तो इन सब चीज़ों में मनी बिल का क्या यूज है, क्यों मनी बिल है? किसी भी दृष्टि से ये मनी बिल है ही नहीं। फिर आखिरकार सेंट्रल गवर्नमेंट ने मनी बिल को क्यों पास किया गया है? यही हमारे प्रजातंत्र के लिए धक्का है, ऐसा आर्टिकल कहता है। फिर ये बात कहते हैं कि देखिए एक जो 40 अमेंडमेंट्स में से एक अमेंडमेंट ऐसी है जिसमें से कि अभी काफ़ी सारी ट्रिब्यूनल्स को मर्ज किया गया है। उदाहरण के तौर पे एयरपोर्ट का जो रेगुलेटर है <coughs> सॉरी उदाहरण के तौर पे एयरपोर्ट के रेगुलेटर को मर्ज किया गया है टेलीकम्युनिकेशन के आर्बिट्रेटर आर्बिट्रेटर के साथ में। क्या लॉजिक बनता है इसका? आठ मेनली ऐसे ट्रिब्यूनल्स को मर्ज किया है गवर्नमेंट ने, कोई लॉजिक इसका बनता नहीं है। नेशनल हाईवेज की जुरिडिक्शन जिस ट्रिब्यूनल के पास में है वो भी अब एयरपोर्ट एपिलेट ट्रिब्यूनल के अंदर में आ जाएंगे। और जो कंपनी कंपनीज पर निगाह रखने के लिए एक, एक एंटी मोनोपोली बोर्ड होता है, जबकि सेंट्रल गवर्नमेंट ने तो उल्टा ही कर दिया। क्या कंपनी के लिए जो लॉ बनाए गए हैं वो एंटी मोनोपोली जो बोर्ड है उसको उ, उसमें उस जो कंपनी लॉ के खिलाफ में जो बोर्ड है क्या उनकी जुरिडिक्शन वहां भी हो सकती है एंटी मोनोपोली बोर्ड में? ये तो उल्टा नहीं हो जाएगा, बल्कि एंटी मोनोपोली जो बोर्ड है उनकी जुरिडिक्शन होती है कंपनी लॉज के ऊपर में, जबकि यहाँ तो उल्टा हो रहा है, कंपनी लॉज की जुरिडिक्शन बढ़ रही है एंटी मोनोपोली बोर्ड के ऊपर में। गवर्नमेंट की डिजायर यह है कि एपिलेट ट्रिब्यूनल्स की ऑटोनॉमी को एक प्रकार से कंट्रोल किया जा सके, इस प्रकार की जो इच्छा है वो गवर्नमेंट की है। और बाद में देखिए अभी एक प्रकार से टैक्स ऑफिशियल्स हैं उनको फ्री हैंड गवर्नमेंट के द्वारा दिया जा रहा है ताकि वो आम टैक्स पेयर्स हैं वो एक प्रकार से उनको हरास किया जा सके। मतलब कहने का मतलब है कि डायरेक्टली तो ऐसा थोड़ी होता है कि कोई भी गवर्नमेंट अपने टैक्स पेयर्स को हरास नहीं करना चाहती, लेकिन जिस प्रकार से पावर्स दी जा रही है अभी इनकम टैक्स ऑफिसर्स को या फिर जीएसटी के अंदर में भी, जीएसटी का देखिए मेन मकसद तो ये है कि ट्रांसपेरेंसी की इंप्रूव करना और काइंड ऑफ जो प्लेटफॉर्म होता है, यानी एक प्लेटफॉर्म के तहत में टैक्स भर सकें जो टैक्स पेयर्स हैं और किसी प्रकार का दोनों मिले ही नहीं आपस में, फिजिकल कंटेक्ट कम से कम हो टैक्स पेयर्स और टैक्स अथॉरिटीज़ के बीच में। लेकिन फिर भी इनडायरेक्टली एक प्रकार से ट्रांसपेरेंसी का हनन हो रहा है और टैक्स पेयर्स का हरासमेंट होगा। और अभी एक और जो गवर्नमेंट द्वारा डिसीजन लिया गया जो अभी इसी चालीस अमेंडमेंट में है, वो ये है कि अभी फिलहाल कंपनीज जो है अपने पिछले तीन साल के प्रॉफिट का 7.5 परसेंट पॉलिटिकल फंडिंग में यूज कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट ने अब ये लिमिट भी हटा दी है। इससे अब कंपनीज जो हैं अब 7.5 परसेंट जो पहले एक लिमिटेशंस थी, रिस्ट्रिक्शंस थी उनके ऊपर में पिछले तीन साल के प्रॉफिट के 7.5 परसेंट, अब ये लिमिट उन पर नहीं रही। अब वो कितना भी पैसा है वो पॉलिटिकल पार्टीज को फंड दे सकती हैं। तो काइंड ऑफ इसका ये इफेक्ट देखने को मिल सकता है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो प्रेशराइज कर सकती हैं कंपनीज को। पहले तो कंपनीज थी वो बहाना मार लेती थी और वह कहती थी कि हम देखिए कानून के हिसाब से हम सिर्फ पिछले तीन साल के प्रॉफिट का सिर्फ सेवन पॉइंट फाइव परसेंट आपको एक प्रकार से चंदा दे सकते हैं, लेकिन जब अब वो लिमिट हटा दी गई है तो अब पॉलिटिकल पार्टीज प्रेशर डाल सकती हैं कंपनीज को कि आप दीजिए चंदा दीजिए, अब वो लिमिट हट गई है। एक जो इलेक्ट्रल बॉन्ड्स आए हैं वो भी एक प्रकार से ट्रांसपेरेंसी को लाने के बजाय दूर भगा रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं ट्रांसपेरेंसी जो पहले थोड़ी बहुत थी। इससे तो अब क्या होगा, कोई भी व्यक्ति पॉलिटिकल पार्टीज को फंड दे सकता है और उसका नाम अज्ञात ही रहेगा, जबकि इस चीज़ को रिमूव करने की आवश्यकता है। और अब क्वेश्चन ये उठता है कि देखिए ये सारी जो अमेंडमेंट्स हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं और सबके लिए अलग अलग कानून लाने की आवश्यकता थी, पार्लियामेंट में प्रॉपर डिबेट की आवश्यकता थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। तो आज के Discussion में बस इतना ही। Thank you, thank you very much for discussion.